हेलो हाय नमस्कार, मैं पंकज सर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Magnet Brains Competition पर, जहां पर हम आपको प्रोवाइड करते हैं 100% फ्री एजुकेशन, वो भी क्वालिटी कंटेंट के साथ में। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि IBPS PO pre के लिए हम सुपर सिलेक्शन सीरीज चला रहे हैं, जिसका आज day 15 है। और आज के सेशन में हम तीन टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें से एक है Q1 Q2, ठीक है, एक है quadratic इक्वेशन और एक है wrong number series. जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ये टॉपिक हम इंडिविजुअली अलग अलग सेशन में ले चुके हैं, पढ़ चुके हैं, समझ चुके हैं, बट हमें मालूम है कि इन टॉपिक्स की जो प्रैक्टिस है अगर वो हम करते रहेंगे तो हमारी जो स्पीड है वो मेंटेन रहेगी और एग्जामिनेशन हॉल में स्पीड जो है वो मैटर करती है। ठीक है, तो पहले कुछ सवाल जो होंगे वो Q1 Q2 के होंगे। क्या होता है सर Q1 और Q2 कि सर आपको एक सवाल दिया जाएगा, उसमें कुछ डेटा आपको निकालना होगा, वो quantity 1 है। एक दूसरा सवाल दिया जाएगा, उसमें कुछ डेटा आपको निकालना होगा, वो Q2 होगा, और आपको इन दोनों को क्या करना है, कंपेयर करना है। ये दोनों ही जो आपको सवाल दिए जाएंगे ये सेम चैप्टर के हो सकते हैं, अलग अलग चैप्टर के हो सकते हैं, अलग अलग कॉन्सेप्ट पर बेस हो सकते हैं। ठीक है, quadratic इक्वेशन आप जानते ही हैं, wrong number series आप जानते ही हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस सेशन को, इस खेला को, और आपके सामने सवाल ये रहा। तो पहला सवाल है quantity 1, simple interest earn in 3 years at same rate. मतलब क्या है सर इसका? मतलब यहां से इस लाइन से हमें क्या समझ में आना चाहिए कि भैया आपको निकालना क्या है, <laughs> आपको निकालना है simple interest earn in 3 years at same rate, यानी कि आगे जो कुछ भी आपको कहा जाएगा वहां पर जो भी रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा उसी रेट ऑफ इंटरेस्ट पे 3 साल का सिंपल इंटरेस्ट क्या होगा ये आपको पता लगाना है। तो आपको सिंपल इंटरेस्ट के लिए क्या पता होना चाहिए? सिंपल इंटरेस्ट के लिए आपको प्रिंसिपल पता होना चाहिए, रेट आप यहां से यूज कर लोगे, टाइम आपको यहां पर 3 साल दिया गया है, हाँ या ना। तो आपको सिंपल इंटरेस्ट निकालना है, उसके लिए आपके पास में फॉर्मूला क्या है, P into R into T upon 100, जिसमें से टाइम 3 साल है, नीचे 100 कांस्टेंट है। रेट आप इस डेटा से निकाल लोगे, प्रिंसिपल भी इस डेटा से आपको निकालना पड़ेगा क्योंकि अभी तक तो कहीं भी प्रिंसिपल नहीं दिखाई दे रहा। आगे बढ़ते हैं, आपसे बोला difference between CI and SI for 2 year is 125। तो आपसे बोल रहा है कि भैया CI और SI का जो डिफरेंस है, CI और SI का जो डिफरेंस है 2 साल का, वो है 125। आपसे बोल रहा है which is 25% of the amount invested, यानी कि जो अमाउंट आपने इन्वेस्ट किया था उसका ये 25% है, यानी कि 2 साल के CI और SI का जो डिफरेंस है वो जो अमाउंट आपने इन्वेस्ट किया था उसके 25% के बराबर है। अच्छा, तो इसकी मदद से हम क्या निकाल सकते हैं? प्रिंसिपल। क्या निकाल सकते हैं? प्रिंसिपल। तो प्रिंसिपल भी आ गया, हाँ सर ठीक है, प्रिंसिपल भी आ गया, 3 है, 100 है, आर पता चल जाए।
आर पता चल जाएगा इस डेटा से, है ना। आर पता चल गया, आर की वैल्यू पुट कर देंगे तो हमारे पास में इंटरेस्ट आ जाएगा। ये आएगी क्वांटिटी 1। अब क्वांटिटी 2 क्या है? क्वांटिटी 2 है 725। अब यहां से जो वैल्यू मिलेगी वो वैल्यू 725 से बड़ी है, छोटी है, क्या है, ये आपको बताना है। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूं कि सवाल समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं और इस पर चर्चा करते हैं, इस पर चर्चा करते हैं। ठीक है, अब हम यहां पर क्या कर रहे हैं, ध्यान से देखो। अब यहां पर हम क्या कर रहे हैं, ध्यान से देखो। सबसे पहले हम बात करेंगे कि भैया मुझे एक चीज बताओ, क्या आप ये चीज जानते हो, क्या आप ये चीज जानते हो कि आपका जो भी प्रिंसिपल होता है उस पे जो भी रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है वो अप्लाई करके हम ये वाली वैल्यू निकालते हैं। ये पहले साल का इंटरेस्ट होता है, हाँ सर। फिर यहां पर जो वैल्यू होती है वो वैल्यू यहां पर कट कॉपी पेस्ट हो जाती है, हाँ सर। क्यों? क्योंकि ये दोनों वैल्यू सेम होती है। क्यों? क्योंकि ये प्रिंसिपल पे मिलने वाला इंटरेस्ट होता है और ये सिंपल इंटरेस्ट कहलाता है। ठीक है सर। अब सिंपल इंटरेस्ट जो पहले साल मिला था उस पर आपको सेकंड साल भी इंटरेस्ट मिलेगा, तो इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट मिल गया, यानी कि ये सवाल बन गया कंपाउंड इंटरेस्ट का। ठीक है सर। तो यहां पर भी आपको कितना परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा, जो भी आर परसेंट होगा। एग्जाम्पल के थ्रू समझाता हूं कि मान लो आपके पास में 1000 रुपए हैं और आपका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो 10% है, तो 2 साल का अगर आपको कंपाउंड इंटरेस्ट निकालना हो तो आप कैसे निकालोगे? मैंने कहा भैया इसका 10% ले लेंगे तो ये कितना आ जाएगा सर, 100। अगर ये 100 है तो ये भी क्या हो जाएगा सर, 100। ठीक है सर। अब इस 100 का फिर 10% मुझे मिलेगा अगले साल, तो ये कितना हो जाएगा सर, 10। तो ये जो आया ये कंपाउंड इंटरेस्ट आया। ठीक है। अब ये जो है पूरा का पूरा ये 2 साल का क्या है सर, कंपाउंड इंटरेस्ट। और ये वाला क्या है सर, ये वाला है 2 साल का सिंपल इंटरेस्ट। ये वाला जो है, ये वाला, ये 2 साल का सिंपल इंटरेस्ट। तो 2 साल के कंपाउंड इंटरेस्ट में से अगर 2 साल का सिंपल इंटरेस्ट हटाएंगे तो जो बचेगा वो बचेगा आपके 2 साल के कंपाउंड और सिंपल इंटरेस्ट का डिफरेंस। क्या ये चीज समझ पा रहे हो? क्या ये चीज समझ पा रहे हो? हाँ सर समझ पा रहे हैं, बिल्कुल समझ पा रहे हैं। ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो अब हमको ये समझ में आ गया कि हमें जो 2 साल का सिंपल और कंपाउंड इंटरेस्ट का डिफरेंस दिया है वो यहां पर आने वाला है। और ये वैल्यू जो है ये आपकी कितनी दी गई है सर, ये वैल्यू आपको दी गई है 125, ये वैल्यू आपको दी गई है 125। ठीक है सर। और ये जो 125 है ये हमारे प्रिंसिपल का 25% है, यानी कि प्रिंसिपल का 1/4 है। ये 1/4 अगर है इसका मतलब इसका 4 गुना करेंगे तो जो आएगा वो प्रिंसिपल आ जाएगा। तो हमारा जो प्रिंसिपल आ जाएगा वो इसका 4 टाइम्स आएगा, यानी कि वो कितना आएगा सर, 500। कोई दिक्कत नहीं सर। अब हमें 500 का आर परसेंट निकाल के ये वैल्यू लिखनी है। तो मैंने कहा सर ये जो वैल्यू होगी, ये जो वैल्यू होगी ये क्या होगी सर, 500 का आर परसेंट, हाँ सर। और फिर यहां जो वैल्यू आएगी उसका फिर से आर परसेंट निकालेंगे तो ये आ जाएगा, तो ये हो जाएगा सर R/100। तो इस तरह से ये हमारे पास में आ जाएगा क्या, ये आ जाएगा हमारे पास क्या, इंटरेस्ट जो कि कितना है 125। तो 125 से ये जाएगा कितनी बार सर, 4 बार, 4 से ये जाएगा सर 25 बार। तो ऊपर कितना लिखा सर are square, नीचे 2500 उधर चला जाएगा, ठीक है। 2500 क्या होता है सर, 50 का स्क्वायर, यानी आर जो आएगा वो आएगा सर 50, आर जो आएगा वो आएगा 50, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज देखो, ये 500 क्या है सर आपका P है, ठीक है सर, are into are ये हो गया सर are का स्क्वायर, और नीचे कितना हो गया सर 100 इंटू 100 यानी 100 का स्क्वायर। तो ये जो है ये आपका डिफरेंस का फॉर्मूला है, ठीक है। ये जो है ये आपका डिफरेंस का फॉर्मूला है CI और SI के 2 साल का। तो आपको अगर ये फॉर्मूला याद है तो आप सीधे लगा सकते थे कि ये प्रिंसिपल इंटू are का स्क्वायर अपन 100 का square is equal to difference. अब डिफरेंस की जगह क्या रखेंगे अपन 125, इसका 4 गुना होगा प्रिंसिपल यानी ये 500 हो जाएगा, और बाकी 100 का स्क्वायर है, ऊपर आर स्क्वायर है, तो यहाँ से सॉल्व करके आप आर निकाल सकते थे। तो अगर आपको ये फॉर्मूला याद है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं याद है तो आपको इस तरह से आना चाहिए, ये हम पढ़ाते हैं क्लास में। अब बात ये आती है सर, ये बात आती है यहाँ पर कि सर हमारा जो पहला डेटा आ रहा है उसको निकालने के लिए हमें इसको यहाँ पुट करना पड़ेगा आर को। तो <coughs> हमने बोला कि सिंपल इंटरेस्ट क्या आएगा, प्रिंसिपल कितना है भैया 500, रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना भैया 50, ये कितना है भैया 3, और ये कितना है भैया 100। तो यहाँ से ये बनेगा सर 5, 5 इंटू 5 25 इंटू 3 कितना हो गया सर 75, और ये हो गया सर आपके पास 1 0, तो ये आ जाएगा सर 750। अब ये जो 750 है ये हमारा क्या है सर Q1 है, और हमारा Q2 जो है वो 725। तो साफ साफ दिख रहा है कि Q1 जो होगा वो Q2 से क्या होगा सर बड़ा होगा, Q1 जो होगा वो Q2 से क्या होगा सर बड़ा होगा। बात समझ में आ रही है, कोई दिक्कत कोई परेशानी? यहाँ पर ये जो डेटा निकाला है वो डेटा निकालने का तरीका जो है वो बॉक्स मेथड है। हम प्रिंसिपल पे R% apply करते हैं ये आता है, इस पर R% apply करते हैं ये आता है, तो उस हिसाब से हमने यहाँ पर R निकाल लिया। अगर आपके पास में 2 साल का फॉर्मूला है SI और CI के डिफरेंस का, 2 साल का अगर फॉर्मूला है तो आप सीधे भी इसको अप्लाई कर सकते थे। <coughs> यहाँ पर प्रिंसिपल निकालने के लिए आपको एक इन्फॉर्मेशन दी गई थी कि 2 साल का CI और SI का जो डिफरेंस है वो 25% है जो अमाउंट आप इन्वेस्ट कर रहे हो, यानी कि प्रिंसिपल का 25% 125 है, यानी प्रिंसिपल का 1/4 जो है वो 125 है। तो 125 का 4 टाइम्स करेंगे तो प्रिंसिपल आ जाएगा, ठीक है। चलिए, तो मेरे ख्याल से ये सवाल आपको क्लियर होगा। अब आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट सवाल करते हैं। अब यहाँ पर सवाल जो है वो क्या है सर, यहाँ पर सवाल है आपके पास में कि speed of train A is 72 kilometre per hour whose length is half of length of platform and crosses the platform in 12 second. तो यहाँ पर ये एक इंफॉर्मेशन दी गई है, अब quantity 1 quantity 2 यहाँ नीचे की तरफ है। तो ये जो इन्फॉर्मेशन इससे ये पता चलता है कि एक ट्रेन ए है जिसकी स्पीड 72 किलोमीटर पर आवर है, जिसको हम अगर 5/18 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये 20 मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट हो जाएगा। इसकी जो लंबाई है वो एक प्लेटफॉर्म की लंबाई का आधा है, यानी कि प्लेटफॉर्म की लंबाई अगर हम 2x मानेंगे तो इस ट्रेन की जो लंबाई होगी वो x हो जाएगी, ऐसा हमें समझ में आता है। अब हमें बोला गया है कि भैया 30% निकालो किसका, sum of length of train A and length of platform. तो हमें 2x और x का सम करके उसका 30% निकालना है, उसका 30% निकालना है। वो हमें क्या दे देगा, क्वांटिटी 1 दे देगा। ठीक है सर। क्वांटिटी 2 क्या बोल रहा है, length of train B which travel with 50% of speed of train A। एक ट्रेन B है जिसकी लेंथ जो है वो हमें निकालनी है शायद से, और वो ये कह रहा है कि उसकी जो स्पीड है वो ट्रेन ए की स्पीड का 50% है, यानी कि अगर इसकी स्पीड 20 थी तो इसकी स्पीड कितनी होगी, ट्रेन बी की स्पीड कितनी होगी, 10 मीटर पर सेकंड होगी। ठीक है सर। और ये दोनों ट्रेनें, ट्रेन ए और ट्रेन बी, एक दूसरे को ऑपोजिट डायरेक्शन में जाते हुए कितने सेकंड में पार कर रहे हैं, 10 सेकंड में पार कर रहे हैं, 10 सेकंड में पार कर रहे हैं। तो हमें मालूम है कि इन दोनों को जब ये लोग ऑपोजिट डायरेक्शन में जाएंगे तो इनकी जो रिलेटिव स्पीड होगी वो दोनों का सम होगा, और दोनों की स्पीड हमें पता है, है ना, दोनों की स्पीड हमें पता है। अगर उसकी 20 है तो इसकी आधी है, इसकी 10 है, तो दोनों की स्पीड पता है। स्पीड इंटू टाइम करेंगे, टाइम भी पता है, ठीक है। तो दोनों की क्या आ जाएगी सर, लेंथ आ जाएगी। अब एक की लेंथ हमें पता होगी पहले से, दूसरी की लेंथ हम निकाल लेंगे। अब ये यहां से जो लेंथ आएगी वो ट्रेन बी की लेंथ आएगी और वो क्वांटिटी 2 है। अब क्वांटिटी 1 और क्वांटिटी 2 को हमें क्या करना है, कंपेयर करना है। तो ये पहले तो सवाल को आपको समझना पड़ेगा। अब अपन आगे बढ़ते हैं, अब अपन आगे बढ़ते हैं और इसको सॉल्व करते हैं। तो मैंने कहा सर यहां पर जो ट्रेन ए है उसकी लंबाई हमने x मान ली, जो प्लेटफॉर्म है उसकी लंबाई हमने 2x मान ली, और उसके बाद हमारे पास जो ट्रेन ए की स्पीड है वो 20 मीटर पर सेकेंड है और ट्रेन बी की जो स्पीड होगी वो 10 मीटर पर सेकेंड होगी। ठीक है सर। अब हम बात करते हैं कि भैया जो हमारा ट्रेन ए है जब वो प्लेटफॉर्म को पार करेगा तो कौन सी लंबाई पार करेगा, अपनी और प्लेटफॉर्म की। ठीक है सर। और उसके बाद उसे कितना समय लग रहा है सर, उसे लग रहा है 12 सेकेंड, उसे लग रहा है सर 12 सेकेंड, तो ये 12 हो गया। और यहाँ पर जो स्पीड आएगी वो आएगी रिलेटिव स्पीड, ठीक है, रिलेटिव स्पीड, ठीक है। नहीं सर, ट्रेन ए जो है वो पार कर रही है, किसको पार कर रही है सर, वो पार कर रही है प्लेटफॉर्म को। तो यहाँ पर जो स्पीड आएगी वो ट्रेन ए की स्पीड आएगी जो कि कितनी है सर, 20 है। ठीक है सर। तो ये 20 मीटर पर सेकेंड है और ये 12 सेकेंड है, तो यहाँ से जो आएगा वो डेटा मीटर में आएगा। तो ये हो जाएगा sir 3x is equal to 240। तो यहाँ से x की वैल्यू कितनी आएगी सर, 80 मीटर। x की वैल्यू 80 मीटर है, इसका मतलब है कि लेंथ ऑफ ट्रेन ए आ चुका है हमारे पास, लेंथ ऑफ ट्रेन ए आ चुका है, और लेंथ ऑफ प्लेटफॉर्म जो होगा वो इसका डबल होगा, यानी कि 160 मीटर। अब आपसे क्वांटिटी 1 में क्या बोल रहा था, क्वांटिटी 1 में बोल रहा था कि आपको 30% निकालना है किसका, इन दोनों के लेंथ का सम का। तो ये हो जाएगा सर 80, ये हो जाएगा सर 160। तो आपको ये समझ में आना चाहिए 240 होगा, 240 अपॉन 10 यानी कि 24, 24 इंटू 3 करेंगे तो कितना आएगा सर, 72, 72। तो यानी कि जो हमारे पास क्वांटिटी 1 आ रहा है वो कितना आ रहा है सर, 72 आ रहा है। तो क्या ये चीज क्लियर हो गई सबको?
क्या ये चीज़ क्लियर हो गई सबको? यहाँ तक बताओ जल्दी से, क्या quantity 1 क्लियर हो गया कि quantity 1 कैसे निकाला है? ठीक है भैया, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं। चलिए अब quantity 1 अगर आपके पास में आ गया कि वो 72 है, quantity 1 अगर आपके पास में आ गया कि वो 72 है, तो अब quantity 2 के बारे में बात करते हैं। quantity 2 क्या है sir? Length of train B, length of train B. तो ये वाला पार्ट मैं यहाँ से हटाता हूँ, ये वाला पार्ट मैं यहाँ से हटाता हूँ, ये चीज़ यहाँ से हट जाएगी, ये चीज़ यहाँ से हट जाएगी। अब बात ये आती है सर, बात ये आती है सर कि अब हम बात कर रहे हैं सेकेंड केस की, अब हम बात कर रहे हैं सेकेंड केस की, उसमें क्या बोला, लेंथ ऑफ ट्रेन बी आपको निकालना है। अब कंडीशन ये है कि भैया आपको ये पता है कि जो ट्रेन बी है उसकी जो स्पीड है वो ट्रेन ए का 50% है, यानी कि वो 10 मीटर पर सेकेंड है, ये हमें पता था पहले से, ठीक है सर। और ये जो है ये पार कर रही है ऑपोजिट डायरेक्शन में ट्रेन ए को 10 सेकेंड में, तो ये हमें पता है सर। और इस केस में ऑपोजिट डायरेक्शन में जो स्पीड होगी वो रिलेटिव स्पीड होगी, हाँ सर। तो हमें पता है कि रिलेटिव स्पीड क्या होगी सर, प्लस होगी। तो S A plus S B is equal to यहाँ पर क्या करेंगे, length of train A plus length of train B, और जो टाइम लग रहा है वो 10 सेकंड लग रहा है, ठीक है सर। एस ए और एस बी में एस ए कितना है 20 और एस बी कितना है 10 है, तो 20 और 10 कितना हो जाएगा सर, जोड़ने पे 30 इंटू 10 ये हो जाएगा आपके पास में, is equal to यहाँ पर लेंथ ऑफ ट्रेन ए है ना, लेंथ ऑफ ट्रेन ए हमारे पास कितना आया था, लेंथ ऑफ ट्रेन ए हमारे पास ट्रेन ए की जो लेंथ आई थी वो आई थी शायद 80, तो ये कितना हो जाएगा sir 80 plus length of train B, ठीक है ना। तो ये हमारे पास 80 है और ये हमें निकालना है, ये 10 यहाँ मल्टीप्लाई कर दिया तो 300 हो गया, 300 में से 80 जाएगा तो ये आएगा 220, तो यहाँ से लेंथ ऑफ ट्रेन बी आ जाएगा कितना 220। तो यहाँ पर आपके पास में जो quantity 2 आ रहा है वो आ रहा है सर 220 मीटर, और ये क्या था 72 मीटर। तो साफ साफ दिख रहा है कि quantity 2 जो है वो quantity 1 से क्या होगा सर, बड़ा होगा। quantity 2 जो है वो quantity 1 से क्या होगा सर, बड़ा होगा। कोई दिक्कत है इसमें, कोई परेशानी है इसमें? हाँ या ना? सिंपल, सरल, आसान, ईजी। तो Q1 Q2 के सवाल आपने देखे होंगे, पहले भी हमने इसका एक सेशन लिया था और अभी भी हम प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो आप समझ पा रहे होंगे कि यार ये कठिन नहीं होता। हाँ, थोड़ा सा टाइम टेकिंग हो सकता है नॉर्मल क्वेश्चन से, क्योंकि इसमें दो सवाल हमें सॉल्व करने पड़ते हैं। अब कभी कभार क्या होता है कि जो दूसरी क्वांटिटी है जैसे पहले वाले सवाल में वो डायरेक्टली दी गई थी, तो एक ही पार्ट आपको सॉल्व करना और कंपेयर करना है, और कभी बार ऐसा होगा कि आपको दोनों पार्ट सॉल्व करने पड़ेंगे, तो थोड़ा सा टाइम लगता है, इसलिए आपको थोड़ी सी अपनी स्पीड को मेंटेन करके चलना पड़ेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट सवाल पर आते हैं। नेक्स्ट सवाल पर आते हैं। अब यहां पर बोल रहा है quantity 1 के बारे में कि number of ways in which a 4 digit number can be formed from digits 0 1 2 4 5 6 if repetition allowed. तो आपके पास में जो नंबर्स हैं, ऑप्शंस हैं नंबर्स के, वो 0 1 2 4 5 6 के हैं। इन नंबरों को यूज करके आपको एक 4 डिजिट का नंबर बनाना है। और आपको ये भी कहा गया है कि आप किसी भी किसी भी नंबर को कितनी बार भी रिपीट कर सकते हो। बस आपको ये बताना है कि भैया कितने नंबर ऐसे बन सकते हैं इस कंडीशन को सेटिस्फाई करते हुए। quantity 2 क्या आपसे बोल रहा है, number of ways in which the letters of the word Abhishek be arranged so that both H never come together. यानी कि अभिषेक में जो H है जो कि दो बार आ रहा है, उन दोनों ही H को साथ में नहीं आना चाहिए। ऐसे कितने नंबर ऑफ वेज से इसको अरेंज किया जा सकता है। तो यहां पर हमें मालूम है कि जब भी वो not together बोलता है तो हम क्या करते हैं, हम टोटल में से टुगेदर वाला केस माइनस कर देते हैं। टोटल में से टुगेदर वाला केस माइनस करेंगे तो not together आ जाएगा। तो अब दोनों ही क्वांटिटी को सॉल्व करके देखते हैं। तो हम quantity 1 की बात कर रहे हैं, quantity 1 की बात कर रहे हैं। मैंने कहा मेरे पास में एक 4 डिजिट का नंबर मुझे फॉर्म करना है, ठीक है, हमें 4 डिजिट का नंबर फॉर्म करना है और मुझे पास जो ऑप्शन है वो ये है। अब मुझे एक चीज़ बताइए कि ये जो है इस प्लेस पर हम 0 नहीं पुट कर सकते। हाँ सर, तो 1 2 3 4 5 6, तो ये टोटल 6 नंबर हैं। उस 6 नंबर में से हम 0 यहाँ पुट नहीं कर सकते, यानी इसके लिए जो ऑप्शंस हैं वो 5 ऑप्शंस हैं, इसके लिए सिर्फ 5 ऑप्शंस हैं, यानी कि 1 2 4 5 6 में से आप कुछ भी यहाँ पर पुट कर सकते हो, कुछ भी 1 2 4 5 6 कुछ भी यहाँ पर पुट कर सकते हो, ठीक है सर। अब अगर आपने यहाँ पर कोई भी एक नंबर पुट कर दिया तो आपके पास बाकी नंबर बच जाएंगे। हाँ, मगर जो आपने पुट किया क्या वो आप यूज नहीं कर सकते? सर कर तो सकते हैं, क्यों? क्योंकि रिपीटेशन अलाउड है। तो टोटल कितने नंबर है आपके पास? 6। तो यानी कि इसको पुट करने जब जाऊंगा, इसको फिल करने जब जाऊंगा, तो इसके लिए मेरे पास कितने ऑप्शंस होंगे? 6 होंगे। इसके लिए भी कितने होंगे? 6 होंगे। इसके लिए भी कितने होंगे? 6 होंगे। क्यों? क्योंकि रिपीटेशन अलाउड है। सर यहाँ 6 क्यों नहीं होंगे? क्योंकि यहाँ पर हम 0 पुट नहीं कर सकते, इसलिए यहाँ पर क्या हो जाएगा सर? 5 ऑप्शन हो जाएगा। सर 0 क्यों नहीं पुट कर सकते? क्योंकि अगर मैंने यहां पर 0 पुट कर दिया तो फिर ये 3 डिजिट का नंबर हो जाएगा, ये 4 डिजिट का नंबर नहीं रहेगा और हमें चाहिए 4 डिजिट का नंबर, ठीक है सर। तो आपका जो टोटल नंबर ऑफ वेज है वो कैसे आएगा सर? इसको मल्टीप्लाई करके, यानी कि 5 इंटू कितना होगा सर? 216, ठीक है। तो ये हो जाएगा सर 80 और ये हो जाएगा 10, तो 1080, 1080, यानी कि हमारा जो quantity 1 आएगा वो 1080 आएगा। क्या ये चीज क्लियर हो गई? क्या ये चीज क्लियर हो गई? क्योंकि ये जो टॉपिक है परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन हो गया, प्रोबेबिलिटी हो गया, ये आप बहुत कम पढ़ते हो और यहां से एक सवाल हर साल आता ही आता है। तो यहां पर अगर आपको इस टाइप के सवाल आपको नहीं बनते हैं तो फिर पेपर में आपका लॉस हो जाएगा 1 से 2 सवालों का। इसलिए थोड़ा सा इस चैप्टर को पढ़ना है, अच्छे से पढ़ना है, ठीक है ना। <clears throat> और बहुत ही लॉजिकल वाला चैप्टर होता है ना, ऐसा यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है कि बहुत ही हाई फाई चीजें लग रही हैं, बिल्कुल कॉमन सेंस लगता है, ठीक है। कॉमन सेंस से आप इस सवालों को कर सकते हो, ठीक है। जब अपन पढ़ेंगे इसको डिटेल में क्लास में तो आपको और समझ में आएंगी चीजें। या ये चीज क्लियर हो गई भैया, है ना। अब यहां पर अपन बात करते हैं quantity 2 के बारे में। अब अपन बात करते हैं quantity 2 के बारे में। अब quantity 2 हमसे क्या बोलता है सर? quantity 2 हमसे क्या बोलता है? मैंने कहा quantity 2 में हो क्या रहा है भैया कि आपके पास में A B है ना, H I S H E और K, ठीक है। अब मान लो आपके पास में ना कुछ चीजें हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8, 1 2 3 4 5 6 7 8। तो आपके पास में ना 8 चीजें हैं या 8 लोग हैं, अलग अलग लोग हैं, 8 अलग अलग लोग हैं, और आपको इनको अरेंज करना है, आपको इनको अरेंज करना है। तो मैं आपसे बोलूंगा कि इन 8 लोगों को अरेंज करने का तरीका क्या है सर? 8 फैक्टोरियल। एन लोगों को करने का एन फैक्टोरियल होता है, तो 8 लोग हैं तो 8 फैक्टोरियल। मगर इसमें अगर कोई चीज रिपीट हो रही हो तो जितनी बार वो रिपीट होती है उतनी बार फैक्टोरियल से इसको डिवाइड करना पड़ता है। यानी कि यहां पर h जो है रिपीट हो रहा है कितनी बार? 2 बार, तो यहां पर 2 फैक्टोरियल से इसको डिवाइड करना पड़ेगा। तो यहां पर ये क्या आ गया सर? टोटल आ गया। यहां पर ये क्या आ गया सर? टोटल आ गया। यानी कि टोटल माइनस टुगेदर वाला केस हम माइनस करेंगे तो यहां से आ जाएगा not together वाला केस, not together वाला केस। बात समझ में आ रही है? जो कि हमें चाहिए। उसने कहा है कि दोनों एच साथ में नहीं होने चाहिए, मैंने कहा दोनों एच को साथ में ले लो, वो वाला केस माइनस कर दो टोटल में से, तो वो वाला केस आ जाएगा जब ये दोनों साथ में नहीं होंगे। तो यहाँ पर टोटल क्या भैया? 1 2 3 4 5 6 7 8। अगर ये 8 अलग अलग लोग होते तो इनको अरेंज करने का तरीका क्या होता? 8 फैक्टोरियल। बट अगर इसमें रिपीटेशन अलाउड है तो जो चीज जितनी बार रिपीट हो रही है उतनी फैक्टोरियल से डिवाइड कर दो। अगर 2 बार हो तो 2 फैक्टोरियल से डिवाइड कर दो। अब ये टोटल हो गया, माइनस करेंगे। अब टुगेदर वाला केस होगा। अब टुगेदर वाला केस क्या होगा सर, देख लेते हैं। मैंने मान लिया कि यार ये जो है ना ये पूरी की पूरी एक चीज है, ये दो लोग नहीं है, ये एक जिस्म दो जान है, तो ये एक ही लोग हैं, है ना, है एक्चुअली में दो लोग, मगर हम इसको क्या मान रहे हैं, एक मान रहे हैं। अब कैसे करेंगे देखो, यहां पर 1 2 3 4 5 6 और इसको मान लिया 1, तो ये कितना हो गया सर, 7 लोग हो गए। तो अगर ये 7 लोग हैं तो इसका आंसर क्या आएगा सर, 7 फैक्टोरियल। अब इसमें अगर कोई रिपीट हो रहा है, इसमें अगर कोई रिपीट हो रहा है, या इसमें अगर मान लें कि ये दो अलग अलग लोग होते, अगर ये दो अलग अलग लोग होते तो ये आपस में भी इंटरचेंज हो सकते हैं इधर उधर, हाँ सर हो सकते हैं। तो इसकी वजह से आंसर कितना आता है सर, 2 फैक्टोरियल। बट एक्चुअली में ये दोनों तो है तो सेम ही, है तो सेम ही, इसलिए हमें इसको डिवाइड करना पड़ेगा 2 फैक्टोरियल से, 2 फैक्टोरियल से। तो कई बार क्या होगा, किताब में ये चीज नहीं लिखी जाएगी तो आपको समझ में नहीं आएगा कि एक्चुअली में जहां पर, जैसे मान लो अगर यहां पर बोला जाता कोई दूसरी चीज होती, मान लो यहां पर मान लो m और n होता, बोला कि m और n साथ में होने चाहिए, फॉर एग्जांपल कोई दूसरा सवाल है, तो आप यहां पर लिखते हैं m और n को हमें साथ में करना है, तो आप बोलते हैं सर यहां पर कितने 1 2 3 4 5 6 और ये 7 हो गए तो 7 फैक्टोरियल। और m और n जो है ये आपस में अपनी पोजीशन चेंज कर सकते हैं क्या? हाँ, तो ये हो जाएगा सर 2 फैक्टोरियल। ठीक है सर, तो बस आपका आंसर ये होता। बट यहां पर हमने क्या किया, यहां पर ये लोग रिपीट हो रहे हैं, है ना, रिपीट हो रहे हैं, तो दोनों सेम ही है, तो हमने 2 फैक्टोरियल से डिवाइड कर दिया, यानी कि इसका और इसका कोई मतलब है ही नहीं। ठीक है, बट ये प्रोसेस इस तरह से ऑपरेट होता है, इसको सीखो क्योंकि ये चीज आपको हर जगह काम आएगी, है ना। अगर यहाँ पर चीजें सेम है तो भी, नहीं है तो भी, तो ये लिखो, ये लिखने की आदत बनाओ, इससे आपकी गलतियां नहीं होंगी। बात समझ में आ रही है? ठीक है सर। तो यहां पर क्या हो जाएगा सर, 8 फैक्टोरियल अपॉन 2, 8 फैक्टोरियल अपॉन 2 फैक्टोरियल और 7 फैक्टोरियल बचेगा यहाँ पर। तो 8 फैक्टोरियल को आप लिख सकते हैं 8 इंटू 7 फैक्टोरियल, हाँ सर, अपॉन नीचे कितना है सर 2 माइनस यहाँ पर 7 फैक्टोरियल, तो ये आपका आ जाएगा सर 4 इंटू 7 फैक्टोरियल और 1 इंटू 7 फैक्टोरियल, यानी कि आ जाएगा 3 इंटू 7 फैक्टोरियल, ठीक है, 3 इंटू 7 फैक्टोरियल। अब 7 फैक्टोरियल क्या होता है वो देख लीजिए सर, 7 फैक्टोरियल क्या होता है सर वो देख लीजिए। आप इसको लिख सकते हो 7 इंटू 6 फैक्टोरियल, और 6 फैक्टोरियल की वैल्यू आपको याद होनी चाहिए, ये होती है सर 720, तो ये हो जाएगा सर आपका 5040, ठीक है ना, 5040, 70 14 49 50, 5040। इसका अपने को क्या करना है सर, 3 गुना करना है, इसका 3 गुना करना है, तो ये 120 आ जाएगा और ये 15 आ जाएगा, तो ये आ जाएगा सर 15120, 15120। यानी कि ये जो क्वांटिटी आ रही है ये क्वांटिटी तो बहुत ही बड़ी है भैया, बहुत ही बड़ी है। तो ये क्वांटिटी इस क्वांटिटी से क्या है सर, बड़ी है, यानी कि क्वांटिटी 2 जो है वो आपकी quantity 1 से क्या है सर, बड़ी है। यानी कि इस सवाल का सही जवाब क्या होगा सर, बी ऑप्शन होगा। इस सवाल का सही जवाब कितना होगा सर, बी ऑप्शन होगा। कोई दिक्कत, कोई परेशानी किसी भी तरह की? <clears throat> आगे बढ़ सकते हैं भाई साहब, आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि परमुटेशन कॉम्बिनेशन के सवाल यहाँ पर पूछे जा सकते हैं और इन चैप्टर की प्रोबेबिलिटी ज्यादा होती है Q1 Q2 में आने की, है ना, ठीक है। चलो तो ये चीज यहां से अब हटाते हैं और नेक्स्ट सवाल पर आते हैं। अब आपके पास में क्या बोल रहा है कि quantity 1 जो है वो क्या है sir, speed of faster train, okay, मतलब फास्टर ट्रेन की स्पीड निकालनी है, वो आपकी Q1 है। अब कंडीशन क्या दी उसमें कि ratio of speed of two train is 5:7 and length of two train is 120 and 160 metre, okay. तो दो ट्रेन है, उनकी लेंथ कितनी है पता है और दोनों ट्रेन की स्पीड का रेशियो भी पता है। आपसे बोला faster train crosses slower train in 28 second, तो जो फास्टर ट्रेन है वो स्लोअर ट्रेन को पार कर रही है 28 सेकंड में, बट डायरेक्शन इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, डायरेक्शन क्या है सर, सेम डायरेक्शन, तो दोनों का डायरेक्शन क्या है सर, सेम है। अगर दोनों का डायरेक्शन सेम है तो साइन क्या आएगा सर, माइनस का साइन आएगा, ठीक है सर। तो यहां पर हम इस कंडीशन का इस्तेमाल करके फास्टर ट्रेन की स्पीड निकाल सकते हैं, हाँ सर बिल्कुल निकाल सकते हैं। quantity 2 क्या बोल रहा है, quantity 2 बोल रहा है स्पीड ऑफ कार, यानी कि कार की स्पीड आपको पता लगानी है। कंडीशन ये है कि distance between two cities A and B is 630, तो दो सिटीज हैं ए और बी, उसके बीच की दूरी 630 किलोमीटर है। आपसे बोल रहा है कार पॉइंट ए से चल रहा है पॉइंट बी की तरफ अपनी यूजुअल स्पीड से, बट एक तिहाई डिस्टेंस, 1/3 डिस्टेंस ट्रेवल करने के बाद में वो अपनी स्पीड को 25% से इंक्रीज कर देता है, ठीक है। ऐसा करने से वो अपने डेस्टिनेशन पर 1 घंटे 20 मिनट जल्दी पहुंच जाएगा, कम समय लेगा ना, 1 घंटे 20 मिनट कम समय लेगा, यानी कि 80 मिनट कम समय लेगा, ठीक है। तो what it's take at its usual speed, तो यूजुअल स्पीड से उसे कितना समय लगेगा, ठीक है। सॉरी, यहां पर क्या बोल रहा है कि अपने यूजुअल स्पीड से 1 घंटा 20 मिनट कम समय लगेगा, है ना, और आपको निकालना क्या है, स्पीड ऑफ कार निकालना। तो मेरे ख्याल से सवाल समझ में आ गया होगा। पहला है हमारे पास में कि भैया दो ट्रेन है, दोनों ट्रेन की स्पीड का रेशियो पता है, दोनों की लेंथ पता है, ठीक है। हमें बताना है कि फास्टर ट्रेन की जो है वो स्पीड क्या होगी अगर फास्टर ट्रेन और स्लोअर ट्रेन एक दूसरे को पार कर रहे हैं सेम डायरेक्शन में और समय ले रहे हैं 28 सेकेंड। और क्वांटिटी 2 क्या बोल रहा है कि कार की स्पीड बतानी है, वो कार पॉइंट ए से पॉइंट बी की तरफ जा रही है, टोटल डिस्टेंस ए और बी का 630 है, 1/3 डिस्टेंस ट्रेवल करने के बाद उसने अपनी स्पीड को 25% से इंक्रीज किया है और ऐसा करने से वो अपने यूजुअल टाइम से 1 घंटा 20 मिनट कम समय लेगी। आपको बताना है कार की स्पीड क्या है। तो इसको कैसे करोगे, थोड़ा कोशिश करो, डेटा लिख लो एक बार। चले भैया डेटा कलेक्ट कर लिया, ठीक है। <clears throat> तो भैया स्पीड ऑफ फास्टर ट्रेन निकालना है पहले केस में, और दो ट्रेन है उनकी स्पीड का रेशियो 5:7 है, ठीक है। तो थोड़ी सी जगह बना लेते, थोड़ी सी जगह बना लेते। तो मैंने कहा सर मेरे पास में दो ट्रेन है, उनकी स्पीड का जो रेशियो है वो 5:7 है, है ना। तो जाहिर सी बात है कि जो फास्टर ट्रेन होगा, ठीक है, और जो स्लोअर ट्रेन होगा, इसकी स्पीड अगर 7x होगी तो इसकी स्पीड 5x होगी, ठीक है ना। And length of two train is 120 and 160, ठीक है ना। तो 120 एंड 160, ठीक है, ठीक है सर। अब आपसे क्या बोला है, faster train crosses slower train in 28 second running in same direction. तो यहाँ पर हमें क्या करना है सर, हमें यहाँ पर लिखना है 120 प्लस 160, ठीक है सर। ये लेंथ ऑफ ट्रेन हो गया, हाँ सर। ये जो चीज़ है ये किस में है सर, ये मीटर में है, हाँ सर। और यहाँ पर ये दोनों ट्रेनें एक दूसरे को 28 सेकंड में पार कर रहे हैं सर, ठीक है सर, ये 28 सेकंड में पार कर रहे हैं। तो ये हो गया distance upon time metre per second में आपकी क्या आ जाएगी सर, स्पीड आ जाएगी। बट ये सेम डायरेक्शन में दोनों मूविंग कर रहे हैं, यानी कि यहाँ पर जो आएगी वो रिलेटिव स्पीड आएगी। तो यहाँ पर सेम डायरेक्शन में क्या करते हैं सर, माइनस करते हैं, यानी कि 7x में से 5x को माइनस करेंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा सर, 2x आ जाएगा, ठीक है सर। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि ये 280 अपॉन 28 यानी कि 10 होगा, तो 2x की वैल्यू आपके पास 10 आएगी, यानी x की वैल्यू आपके पास में 5 आएगी। अगर x की वैल्यू 5 आएगी तो ये जो है ये आपका 35 हो जाएगा और ये जो है ये आपका 25 हो जाएगा। तो इसे हम मान लेते हैं 25 मीटर पर सेकेंड और ये हो जाएगा 35 मीटर पर सेकेंड। तो ये दोनों की क्या आ गई सर, स्पीड आ गई। क्या आ गई सर, दोनों की स्पीड आ गई। तो फास्टर ट्रेन की जो स्पीड है वो कितनी है सर, 35 मीटर पर सेकेंड है, है ना। फास्टर ट्रेन की जो स्पीड है वो कितनी है, 35 मीटर पर सेकेंड है। तो यहाँ पर जो क्वांटिटी 1 था वो कितना आ गया सर, 35 मीटर पर सेकेंड। क्या ये बात क्लियर हो गई सबको, क्या ये बात क्लियर हो गई, हाँ या ना, ठीक है। चलिए, तो ये आपका पहला जो quantity 1 वाला पार्ट था वो मैंने आपको बता दिया। तो इसको एक बार नोट डाउन कर लो या तो स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है।
अब अपने को बात करनी है किसकी, quantity 2 के बारे में। तो उसके लिए अपने को जगह चाहिए होगी, तो इसको यहाँ से हटाते हैं, इसको यहाँ से हटाते हैं। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर हम क्या अप्रोच रखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमने बात करी कि भैया quantity 2 में स्पीड ऑफ कार निकालना है अपने को। एक बोला है दो पॉइंट है ए और बी, उनके बीच की दूरी 630 है। तो हमने बोला सर ये दो पॉइंट हैं, ये दो पॉइंट हैं ए और बी, और इसके बीच की जो दूरी है वो 630 किलोमीटर दी गई है, ठीक है सर। और यहाँ पर आपसे बोल रहा है कि भैया यहाँ से एक कार जो है स्टार्ट होती है पॉइंट ए से टुवर्ड पॉइंट बी, अपनी यूजुअल स्पीड से वो ट्रेवल करती है और 1/3 डिस्टेंस ट्रेवल करने के बाद, तो 1/3 मान लेते हैं, ये 1/3 होगा, तो ये जो डिस्टेंस होगा ये आपका 210 होगा, तो ये जो डिस्टेंस होगा ये आपका 420 होगा, ठीक है। अच्छा, तो इस पॉइंट पर आने के बाद इसको बोल देते हैं सी पॉइंट। इस पॉइंट पर आने के बाद उसने अपनी स्पीड को क्या किया है सर, चेंज किया है। और क्या चेंज किया है सर, उसने 25% से इंक्रीज कर दिया है, यानी कि उसकी स्पीड अगर 4 होगी तो उसने उसको 5 कर लिया, तो स्पीड को उसने 4 से 5 कर लिया। कब सर, इस पॉइंट पर, सी पॉइंट पर आने के बाद किया। अच्छा, यानी कि वो ए से लेकर सी तक 4 की स्पीड से चल रहा था, सी से लेकर बी तक वो 5 की स्पीड से चलेगा। अब हमें पता ये लगाना है कि अगर वो सी से बी भी 4 से चलता तो उसे कितना समय लगता, हमें ये पता लगाना है। मैंने कहा सर यहां पर हम क्या कर रहे हैं, ये यूजुअल हो गया, ये प्रेजेंट हो गया, वो 4 से चल रहा था यहां पर, फिर यहां पर आने के बाद उसने अपनी स्पीड को 25% से बढ़ाया, ये हो गई। तो यहां पर हम बात कर रहे हैं कि सी से बी की हम बात कर रहे हैं कि भैया सी से बी आप 4 से जाओ या 5 से जाओ, डिस्टेंस तो सेम ही है, हाँ सर, यानी डिस्टेंस कांस्टेंट हो गया, हाँ सर। तो स्पीड और टाइम एक दूसरे के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा, हाँ सर। तो स्पीड का रेशियो अगर 4:5 का है तो टाइम का रेशियो कितना होगा सर, 5:4 का होगा, हाँ सर। तो यानी कि पहले आपको अगर 5 यूनिट समय लगता था तो अब 4 लगेगा, क्यों? क्योंकि आपने स्पीड को बढ़ा लिया तो टाइम कम हो जाएगा। तो यहाँ पर जो टाइम है 1 यूनिट, इस 1 यूनिट की जो वैल्यू है वो 1 घंटा 20 मिनट यानी कि 80 मिनट के बराबर है। तो अगर आपको 80 मिनट यहाँ पर 1 यूनिट के लिए मिल रही है तो हम इसकी वैल्यू निकाल सकते हैं, 80 इंटू 5 यानी कि 400 मिनट। तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि अगर आप यही दूरी सी से लेकर बी तक की दूरी अपने यूजुअल स्पीड से करते तो आपको लगते 400 मिनट, आपको लगते 400 मिनट, ठीक है ना। अच्छा, तो मैं ये बोल सकता हूं भैया कि 400 मिनट में आपने कितनी दूरी तय की है, मैंने कहा 420। कितनी दूरी तय की है सर, 420, ठीक है ना, 420 किलोमीटर। तो अगर अपन इसको थोड़ा उल्टा करके लिखें कि भैया 420 किलोमीटर की दूरी आपने तय की है 400 मिनट में, 400 मिनट में, तो मुझे तो कितनी करनी है, 630 करनी है। तो 630 करने में कितना लगेगा, 630 करने में कितना लगेगा, मैंने कहा भैया 630 अपॉन 420 इंटू कितना, 400। तो इसको यहां से सॉल्व कर लेंगे, से सॉल्व कर लेंगे। तो यहाँ से आपका 1 1 0 चला जाएगा, हाँ सर चला जाएगा, ठीक है सर। 21 से 2 टाइम्स, 21 से 3 टाइम्स, 3 से ये जाएगा सर 200 बार, और 200 इंटू 3 करेंगे तो कितना हो जाएगा सर 600। तो ये हो जाएगा सर 600 मिनट। 600 मिनट का मतलब क्या होता है सर? 600 मिनट का मतलब होता है सर 60 से डिवाइड करेंगे तो 10 घंटे, यानी कि आप 10 घंटे में 630 किलोमीटर की दूरी तय करते हो। हाँ सर, तो 630 किलोमीटर की दूरी अगर 10 घंटे में करते हो तो एक घंटे में कितना करते होगे? 63, यानी कि आपकी जो स्पीड है वो कितनी है sir? 63 kilometre per hour, 63 kilometre per hour. तो ये जो 63 किलोमीटर पर आवर है ये किसकी स्पीड है? कार की स्पीड है, यानी कि quantity 2, quantity 2। तो ये हमको मिल गया सर 63 किलोमीटर पर आवर। और आपको क्या बताना है सर? आपको बताना है यहाँ पर, आपको बताना है यहाँ पर इन दोनों क्वांटिटी के बीच में रिश्ता क्या है। इन दोनों क्वांटिटी के बीच में आपको क्या बताना है सर? रिश्ता क्या है, ठीक है ना। कोई दिक्कत, कोई परेशानी? अच्छा, अभी आपको ये चीज पता होनी चाहिए कि भैया यहाँ पर जो आपके पास में आया है वो स्पीड फास्टर ट्रेन की आई है, बट वो 35 मीटर पर सेकंड आई है, तो यहाँ पर किलोमीटर पर आवर करना पड़ेगा क्योंकि वैसे भी इसको कंपेयर करना है। तो हमने बोला सर 35 जो है उसको अगर हम 18/5 से मल्टीप्लाई कर दें तो 5 से जाएगा 7 बार, हाँ सर, और 7 इंटू 18 करेंगे तो ये कितना हो जाएगा सर? 126 हो जाएगा, है ना। 56 और 70 है ना, 126 हो जाएगा, 126 किलोमीटर पर आवर। तो अब 126 और 63 को कंपेयर करना है तो कौन सी क्वांटिटी ज्यादा होगी? Q1 quantity ज्यादा होगी, यानी कि आपका जो ए ऑप्शन है वो सही जवाब है। अब यहां पर गलतियां होने के चांसेस कहां कहां पर हैं? गलतियां होने के चांसेस यहां पर है कि आपने ये 35 निकाल के रख लिया, यूनिट लिखना भूल गए, और यहाँ पर 63 निकाला और 35 और 63 को देख के 63 के हिसाब से आंसर लगा दिया, ये गलतियां हो सकती हैं। जबकि यहाँ पर बोला है कि किलोमीटर पर आवर में निकालो, तो जब आप यहाँ पर कैलकुलेशन कर रहे थे तो आपको समझ में आना चाहिए कि यार ये मीटर में है, ये सेकंड्स में है, तो जो कुछ भी यहाँ पर आएगा वो मीटर पर सेकंड में ही आ रहा होगा, तो उसको कन्वर्ट करना ना भूलें किलोमीटर पर आवर में। ठीक है बेटा, आगे बढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी भी तरह की नहीं। चलिए एक बार देखो इसको अच्छे से, क्लियर है? ठीक है। अब हमने इस टाइप के सवाल जो है वो टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस में किया है, और हमने आपको वहां पर बताया था कि हम वहां पर कोई भी फॉर्मूला इस्तेमाल नहीं करते। हम परसेंटेज में, प्रॉफिट लॉस में, SICI में, रेशियो में, एजेस में, पार्टनरशिप में, मिक्सचर एलिगेशन में, टाइम एंड वर्क में, पाइप एंड सिस्टम में, टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस में, बोट एंड स्ट्रीम में हम कोई भी फॉर्मूला इस्तेमाल नहीं करते, ठीक है ना। बिना फॉर्मूले के हम सवालों को करते हैं। जहां पर बहुत दिक्कत होती है, हमें लगता है कि अब यहां पर कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है, यहां पर फॉर्मूला लगाना ज्यादा हमारे लिए आसान होगा, तो हम वहां पर लगा लेते हैं, बट नहीं तो हम कोशिश करते हैं कि हम रेशियो की मदद से सवालों को सॉल्व करें, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं सर नेक्स्ट क्वेश्चन की। अब आपके पास में कुछ सवाल आएंगे quadratic equation के, ठीक है। तो आपको यहाँ पर x और y के बीच में रिलेशन बताना होगा। तो यहाँ पर लिखा है 2x³ is equal to square root of 256 पहला दिया है, और दूसरा दिया है 2y² minus 9y plus 10 is equal to 0। आपको x और y में रिलेशन बताना है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, कैसे करेंगे, ध्यान से देखो। मैं इसके लिए बात कर रहा हूं, बात कर रहा हूं। मैं यहाँ पर बोल सकता हूं कि 2x³ जो है वो 16 के बराबर है, यानी x³ जो है वो 8 के बराबर है, यानी x जो आएगा वो 2 के बराबर आएगा। ठीक है, तो x मेरे पास सिर्फ और सिर्फ 2 आएगा। ठीक है सर, अगर मैं इसकी बात करूं तो यहाँ पर 20 यानी कि -5 और -4 मल्टीप्लाई करने पे प्लस का 20, जोड़ने पे माइनस का 9, सेटिस्फाई कर रहा है, हाँ कर रहा है, तो साइन चेंज कर दो पहली फुर्सत में, और फिर y² का कोफिशिएंट है तो उससे डिवाइड करना ना भूलें। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा सर 2.5, और यहाँ पर क्या हो जाएगा सर 2 हो जाएगा। तो ये y की वैल्यूज आ गई। तो ये x है और ये y है। ये जो 2 है ये 2.5 से क्या है सर छोटा और इसके बराबर, यानी x जो है वो लेस देन और इक्वल टू y होगा, x जो है वो लेस देन और इक्वल टू y होगा, यानी कि सी ऑप्शन जो होगा वो हमारा सही जवाब होगा। सी ऑप्शन जो होगा वो हमारा सही जवाब होगा। ठीक है भैया, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं, फटाफट स्पीड बढ़ाएंगे। अब यहाँ लिखा है 6x² minus 11x plus 4 is equal to 0, 3y² minus 5y plus 2 is equal to 0। आपको बताना है x और y में क्या रिलेशन होगा। तो कैसे करेंगे इस सवाल को, ध्यान से देखो। 6 × 4 24, तो -8 और -3 जोड़ने पे -11, मल्टीप्लाई करने पे प्लस का 24, सेटिस्फाई कर रहा है इसको, हाँ कर रहा है, तो साइन चेंज कर दो बिल्कुल, और 6 से डिवाइड करना ना भूलें। ठीक है सर, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा सर 2 4 ज़ा 2 3 ज़ा, तो ये हो जाएगा सर आपका 1.33 है ना, या 4/3 लिख लो अभी, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। 2 4 ज़ा 2 3 ज़ा, तो ये 4/3 हो गया और ये 1/2 हो गया। तो ये आपके पास में x की वैल्यूज आ गई। उसके बाद हम बात कर रहे हैं y के लिए, तो यहाँ पर क्या होगा सर, ध्यान से देखिए, यहाँ पर क्या होगा सर, ध्यान से देखिए, मैंने कहा 6 चाहिए मुझे, तो क्या मैं -3 और -2 ले लूँ, क्योंकि जोड़ने पे -5 बनेगा, मल्टीप्लाई करने पे प्लस का 6 बनेगा, हाँ सर बनेगा। ठीक है सर, अब ये जो चीज़ है, ये जो चीज़ इसको सेटिस्फाई तो कर रही है, तो इसके साइन चेंज कर दो पहली फुर्सत में, और इसको 3 से डिवाइड करना ना भूलें। तो ये क्या है 1 है, और ये क्या है सर 2/3 है। तो ये आपके पास में y हो गया, ये आपके पास में x हो गया। अब यहाँ पर x और y के बीच में रिलेशन बताना है, तो 4/3 1.33 होता है, 1 से बड़ा ही होगा। ठीक है सर, 4/3 2/3 बेस सेम है, 4 2 से बड़ा होता है यानी कि बड़ा हो गया, 1/2 1 से छोटा होता है, तो यहाँ पर y बड़ा हो गया। जैसे ये साइन आया हमारा आंसर क्या होगा, relation can not be establish, relation can not be establish. ठीक है बेटा, कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी भी तरह की जल्दी बताइए। ठीक है, तो रूट निकालने का आसान तरीका मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, है ना। तो अगर आपको quadratic इक्वेशन के और भी वीडियोस चाहिए तो आप हमारे मैग्नेट ब्रेन के जो ऑफिशियल यूट्यूब चैनल कंपटीशन है जिस पे ये वीडियो आप देख रहे हैं, उस पर जाके वहां पर प्लेलिस्ट पे देखिएगा। अलग अलग एग्जाम्स में जब भी हमने quadratic इक्वेशन पढ़ाया है वहां पर आप जाके उस वीडियोस को देखिए, वहां पर आपकी और भी प्रैक्टिस हो जाएगी और भी वैरायटीज ऑफ क्वेश्चंस आपको देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, इस सवाल की चर्चा करते हैं। अब बात ये करते हैं कि सर यहां पर लिखा हुआ है 3x² plus 11x plus 10 is equal to 0, 2y² plus 11y plus 14 is equal to 0। तो आपसे पूछा जा रहा है कि भैया x और y में क्या रिलेशन होगा।
कैसे करेंगे सर, यहाँ पर देखो 30 चाहिए, यानी कि 6 और 5 जोड़ने पे 11 भी हो रहा है, सही है। तो माइनस साइन लगा दिया, 3 से डिवाइड करना ना भूलें, तो यहाँ पर हो जाएगा माइनस का 2 और माइनस का 5/3। तो ये आपके पास में x की वैल्यूज आ गई। अब हम बात करें 28 चाहिए, यानी कि 7 और 4 11, जोड़ने पे 11, मल्टीप्लाई करने पे 28, सेटिस्फाई कर रहा है, साइन चेंज कर दो, 2 से डिवाइड करना ना भूलें। तो ये हो जाएगा सर 3.5 और ये हो जाएगा सर माइनस का 2, माइनस का 2, ये हो जाएगा सर y। अब आपको x और y में रिलेशन बताना है। तो -2 जो है, -2 जो है वो -3.5 से क्या होगा सर, बड़ा होगा, ठीक है। -2 के क्या होगा सर, बराबर होगा, ठीक है सर। -5/3 क्या होता है, क्या ये 2.66 होता है, है ना। यहाँ पर देखो 1.66 होता है, है ना। 3 1 3 प्लस 2 1.66, माइनस का 1.66, तो माइनस का 1.66 माइनस का 3.5, तो कौन बड़ा होगा, ये बड़ा होगा, ठीक है। माइनस का 1.66 माइनस का 2, कौन बड़ा होगा, ये बड़ा होगा। इसका मतलब x जो है वो y से बड़ा और बराबर है, x जो है वो y से बड़ा और बराबर है, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन आपका सही जवाब होगा, ठीक है। फर्स्ट ऑप्शन जो है वो आपका सही जवाब होगा। कोई दिक्कत कोई परेशानी जल्दी बताइए, आगे बढ़ते हैं, <clears throat> आगे बढ़े, आगे बढ़े। चलिए तो नेक्स्ट सवाल पर आते हैं। अब ये सवाल आपसे क्या बोल रहा है सर, आपसे बोल रहा है 12x² plus 11x plus 2 is equal to 0, 12y² plus 7y plus 1 is equal to 0, x और y में आपको रिलेशन बताना है। तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, ध्यान से देखिए, ये 24 हो रहा है, यानी कि 8 और 3 लेंगे तो मल्टीप्लाई करने पे 24, जोड़ने पे 11, सेटिस्फाई कर रहा है तो साइन चेंज कर दो और 12 से डिवाइड करना ना भूलें। तो यहाँ पर 4 2 ज़ा 4 3 ज़ा, नेगेटिव का आ जाएगा, माइनस का 1/4 आ जाएगा। कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, ये हमारा काम खत्म हो गया। इसके बाद हम क्या कर सकते हैं सर, इसके बाद हम ये कर सकते हैं कि 12y² plus 7y plus 1 is equal to 0 है। हमने क्या किया भैया, हमने सबसे पहले 8 और 3 सोचा, फिर साइन चेंज कर दिया, फिर 12 से डिवाइड कर दिया, ये हो गया। ये हमारे पास में x की वैल्यूज आ गई। अब यहाँ पर क्या चाहिए, 12 चाहिए, और यहाँ पर क्या चाहिए, 7, तो यानी कि 4 और 3 जोड़ने पे 7, मल्टीप्लाई करने पे 12, सेटिस्फाई कर रहा है, साइन चेंज कर दो, 12 से डिवाइड करना ना भूलें। तो यहाँ पर क्या होगा सर, माइनस का 1/3 माइनस का 1/4। तो ये जो वैल्यू है ये किसकी वैल्यू है सर, y की वैल्यू है। अब अपने को इसको कंपेयर करना है, x और y को अपने को क्या करना है सर, कंपेयर करना है। तो माइनस का 2/3 माइनस का 1/3, तो माइनस का 1/3 बड़ा है, माइनस का 2/3। अब इसको ऐसे देखो, 2/3 जो होता है वो क्या होता है, 0.66 होता है, है ना। तो माइनस का 0.66 है और यहाँ पर क्या है, ये माइनस का 0.25 है, तो ये 0.25 जो होगा ये क्या होगा, बड़ा होगा, ठीक है ना। नेगेटिव में छोटी वाली क्वांटिटी, मैग्नीट्यूड जिसका छोटा होता है नेगेटिव में वो बड़ा हो जाता है। यहाँ पर ये कितना है सर, ये 0.25 है नेगेटिव का, और ये कितना है सर 0.33 है। अब 0.33 और 0.25 में 0.25 बड़ा होगा, यानी कि यहाँ पर ये बड़ा हो गया। तो जैसे ही आया हमने बोला कि भैया relation can not be establish, यानी कि B option, relation can not be establish यानी कि बी ऑप्शन। बात समझ में आ रही है, पकड़ पा रहे हो? ठीक है भैया, कोई दिक्कत कोई परेशानी? आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं भाई साहब। नेक्स्ट सवाल क्या भैया, 2x² plus 9x plus 9 is equal to 0, 15y² plus 16y plus 4 is equal to 0। 2 9 18 होता है, 6 और 3 9, 6 इंटू 3 18, ठीक है। तो 6 और 3 इसको सेटिस्फाई कर रहा है, हाँ सर। तो हमने बोला सर इसके लिए हम बात कर रहे हैं, तो 6 और 3 जोड़ने पे 9, मल्टीप्लाई करने पे 18, सेटिस्फाई कर रहा है तो साइन चेंज कर दो और 2 से डिवाइड करना ना भूलें। तो ये बन जाएगा सर माइनस का 3, ये बन जाएगा माइनस का 1.5। तो ये आपके पास में x की वैल्यू आ जाएगी। अब ये 15 इंटू 4 कितना होता है, 60 होता है, तो हमने बोला 10 और 6 ले लो, जोड़ने पे 16, मल्टीप्लाई करने पे 60, ठीक है, सेटिस्फाई कर रहा है, साइन चेंज कर दो, 15 से डिवाइड करना ना भूलें। तो मैंने कहा ये हो जाएगा 5 2 ज़ा 5 3 ज़ा नेगेटिव का, और ये हो जाएगा सर 3 2 ज़ा 3 5 ज़ा नेगेटिव का। तो ये हमारे पास में आ गया सर y। तो अभी हमें x और y में क्या करना भैया, तुलना करना है। क्या करना है, तुलना। तो -3 और -2/3 में -2/3 बड़ा हो जाएगा, है ना। -3 और -2/5 में भी -2/5 बड़ा हो जाएगा। यहाँ पर कितना होता है 0.66 है माइनस का, ये 1.5 है तो ये बड़ा हो जाएगा, ठीक है। और ये कितना होता है 0.4 होता है, वो माइनस का 1.5 है तो ये बड़ा हो जाएगा। यानी कि x जो है y से छोटा है, x जो है y से छोटा है, कि बहुत छोटा है सर, बहुत छोटा है, ठीक है। तो ये आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है, ये आपका आंसर आ जाएगा। कोई दिक्कत है, कोई परेशानी है? आगे बढ़ते हैं। तो अब बात करते हैं सर इस सवाल की। अब आपके पास में आ गया सर क्या, wrong number series, है ना। अब आपके पास में आ गया सर wrong number series. तो आपके पास में एक सीरीज दी गई है 4, 5.1, 7.3, 10.6, 15, 20, 27.1। आपको बताना है इसमें से कौन सा ऐसा नंबर है जो कि गलत है, कौन सा ऐसा नंबर है जो कि गलत है। तो क्या हो सकता है इसका जवाब, कैसे इसके जवाब तक पहुंचा जाएगा। तो आते हैं, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। तो मैंने कहा सर यहाँ पर लिख लेते हैं 4, यहाँ पर लिख लिया 5.1, यहाँ पर लिखा 7.3, यहाँ पर लिखा 10.6, यहाँ पर लिखा 15, यहाँ पर लिखा 20, यहाँ पर लिखा 27.1। अब यहाँ पर मुझे एक चीज़ बताओ कि यहाँ पर आपका डिफरेंस है 1.1 का, यहाँ पर डिफरेंस है आपके पास में 2.2 का, यहाँ पर डिफरेंस है आपके पास में 3.3 का, तो आपको दिख रहा है कि अगर इसका डेसिमल हम भूल जाएं कुछ देर के लिए तो ये 11 22 33 दिख रहा है, यानी कि 11 1 ज़ा 2 ज़ा 3 ज़ा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा 4 ज़ा, यानी कि 4.4। यहाँ पर क्या हो जाएगा 5 ज़ा, यानी कि 5.5। यहाँ पर क्या हो जाएगा 6 ज़ा, यानी कि 6.6। तो मैंने बोला 15 में अगर 5.5 जोड़ेंगे तो वो 20 थोड़ी ना होगा, वो तो 20.5 होगा। हाँ सर, और 20.5 में अगर आप 6.6 जोड़ोगे तब जाके वो 27.1 बनेगा। हाँ सर, यानी कि 20 हमारा रॉन्ग नंबर था, यानी कि ये हमारा सही जवाब होगा। ठीक है, कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी भी तरह की नहीं। एक बार देखो इसको अच्छे से, समझ में आ रहा है भैया? समझ में आ रहा है? कोई दिक्कत तो नहीं है, कोई परेशानी तो नहीं है? ठीक है, तो इसका जो सही जवाब है वो कितना भैया 20 है। इसका जो सही जवाब है वो कितना भैया 20 है। ठीक है, आगे बढ़े। सिंपल हमने डिफरेंस निकाला और उसके बीच में एक रिलेशन देखा कि यार ये सारे के सारे जो हैं वो 11 के मल्टीपल हैं। ठीक है, बाद में डेसिमल देख लेंगे अपन। अब इस पर आते हैं, ये सवाल आ गया आपके पास में। आपसे क्या बोला 2 3 8 31 154 924 6460, यानी कि नंबर ड्रास्टिकली बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है 924 के बाद में। इसका मतलब यहाँ पर कुछ मल्टीप्लाई करके कुछ एडिशन या सब्ट्रैक्शन हो सकता है। तो यहाँ पर क्या कर सकते हैं सर, क्या कर सकते हैं? ठीक है, क्लिक कर गया भाई मुझे। मैंने बोला सर यहाँ पर लिखा 2, यहाँ पर लिखा 3, यहाँ पर लिखा 8, यहाँ पर लिखा 31, यहाँ पर लिखा 154, यहाँ पर 924 और यहाँ पर 6460। अब ध्यान से देखो मैं क्या बोलने वाला हूँ। मैंने बोला अगर मुझे यहाँ से यहाँ जाना है तो मैं लिखूंगा इंटू 2 माइनस 1। ठीक है, यहाँ से यहाँ जाना है तो क्या लिखूंगा इंटू 3 माइनस 1, यहाँ से यहाँ जाना है तो इंटू 4 माइनस 1, यहाँ से यहाँ इंटू 5 माइनस 1। ठीक है, तो 3 सेट कर रहा है, सेट कर रहा है, ये सेट कर रहा है, ये भी सेट कर रहा है, तो इसको चेक कर लेते हैं। यहाँ पर कितना होना चाहिए, इंटू 6 माइनस 1 होना चाहिए। तो मैंने कहा अगर ये 6 4 ज़ा 24, यूनिट प्लेस पे 4 आएगा, 4 में से 1 जाएगा तो जो भी आंसर आएगा उसके यूनिट प्लेस पे 3 आएगा, यानी कि 924 गलत है, यानी कि यहाँ पर 924 नहीं होगा, कुछ और होगा। वो क्या होगा, 923 भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो हमको ये पता नहीं लगाना कि इसका जगह क्या आएगा, हमें ये पता लगाना कि ये गलत है। हमने 6 4 ज़ा 24 क्या है, ये दोनों जब मल्टीप्लाई होंगे तो यूनिट प्लेस पे 4 आएगा, 4 में से 1 गया तो 3 आएगा, यानी कि जो भी नंबर यहाँ आएगा उसके यूनिट प्लेस पे 3 आना चाहिए, यानी कि 924 गलत है। सीधी सी बात है भाई साहब, ठीक है, कोई बकवास नहीं, सीधे सीधे है ना, डायरेक्ट हम बता देंगे 924 गलत है। कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी भी तरह की नहीं, एक बार देख लो, ठीक है। बहुत ही स्टैंडर्ड सा पैटर्न है, मेरे ख्याल से आपको दिक्कत नहीं आ रही होगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं इस सवाल की। अब आपके पास में आ गया 251, 252, 254, 227, 243, 118, 154। 251 से बड़ा है, फिर बढ़ा, फिर घट गया, 251 के बाद अपने पास आया 252, फिर 254, फिर 227, फिर 243, फिर 118, फिर 154। ठीक है, तो यहाँ पर मेरा जो कहना है वो ये कि 251 के बाद 252 बढ़ा है और 250 के बाद 254 भी बढ़ा है, फिर घटा है। अच्छा, तो ये थोड़ा सा अजीब लग रहा है, ये थोड़ा सा अजीब लग रहा है। ठीक है, फिर भी आप एक बार ट्राई करके देखो, एक बार ट्राई करके देखो। ठीक है, होता है ना पैटर्न ऐसा होता है कि भैया पहले बढ़ता है फिर घटता है, फिर बढ़ता है, फिर घटता है, क्योंकि यहाँ पर बढ़ा फिर घटा फिर बढ़ा, है ना। तो यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि यार यहाँ पर बढ़ा तो फिर यहाँ पर भी बढ़ रहा है ना, थोड़ा सा वो डाउट आ रहा है। ठीक है, एक बार कोशिश करके देखो आपसे बन रहा है कि नहीं बन रहा, आपसे बन रहा है कि नहीं बन रहा। इसका मतलब ये है कि 252 ही गलत हो सकता है, ये भी हो सकता है कि 252 ही गलत हो, है ना, ये भी तो हो सकता है, हाँ ये भी हो सकता है। तो हमको ये क्लिक करना चाहिए कि भैया ये आपके पास में 251 है, फिर आपके पास में 252 है, फिर आपके पास में 254 है, फिर 227 है, फिर 243 है, फिर 118 है और फिर 154 है। तो यहाँ पर आप एक रिलेशन निकाल लो। मुझे यहाँ डाउट आ रहा है तो मैं यहाँ से स्टार्ट ना करके यहाँ से स्टार्ट करूँगा। तो मैंने बोला कि यहाँ से यहाँ का जो डिफरेंस है वो 27 का है और वो माइनस करने पे आएगा। यहाँ से यहाँ का जो अंतर है वो आपका 16 का है और वो प्लस करने पे आएगा। यहाँ से यहाँ पर जो डिफरेंस है आपका, ठीक है, वो कितना है सर आपके पास में 125 का है, है ना, 125 का है, 125 का है और वो माइनस करने पे आएगा। यहाँ से यहाँ का जो डिफरेंस है वो कितना आ रहा है सर? अच्छा एक चीज़ ये देखो कि ये आपका 3 का क्यूब है, तो क्या हम -3 का क्यूब लिख सकते हैं इसको? ये जो है ये 4 का स्क्वायर है, यानी कि ये +4 का स्क्वायर हो रहा है। ये जो है ये -5 का क्यूब है, तो यहाँ पर 3 4 5 हो रहा है, तो यहाँ पर 6 होना चाहिए, और इस क्यूब स्क्वायर क्यूब स्क्वायर, तो यहाँ पर स्क्वायर होना चाहिए, और यहाँ पर माइनस था प्लस था माइनस था प्लस था, तो यहाँ पर प्लस होना चाहिए, ठीक है ना। तो +6 का स्क्वायर यानी कि यहाँ पर कितना हो जाएगा सर? 36 हो जाएगा। कितना हो जाएगा सर? 36 हो जाएगा, ठीक है ना। तो क्या 118 में 36 जोड़ने पे 154 आता है? हाँ सर आता है, सही बात है, सही बात है। तो हमको ये समझ में आ गया कि 6 5 4 3, तो यहाँ पर जो नंबर होगा 6 5 4 3, तो यहाँ पर क्या होगा सर, 2 क्यूब के पहले क्या होगा, स्क्वायर होगा, माइनस है, इसके पहले प्लस होगा। फिर यहाँ पर क्या हो जाएगा सर, यहाँ पर आपके पास में 1 हो जाएगा, ठीक है, और ये यहाँ पर क्यूब हो जाएगा, प्लस है तो यहाँ पर माइनस हो जाएगा, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, ठीक है। अच्छा, तो यहाँ पर जो नंबर है उसको ऑपरेट करेंगे तो ये नंबर आएगा, हाँ आएगा। तो 2 का स्क्वायर 4, तो यहाँ 4 आना चाहिए, -1 का क्यूब करेंगे तो -1 आना चाहिए, तो 251 में से 1 जाएगा तो यहाँ पर क्या बचेगा, 250 बचेगा ना, यानी कि ये नंबर गलत हो गया, तो ये क्या बनेगा सर, 250 बनेगा, ये क्या बनेगा सर, 250 बनेगा। तो हमारा ये जो है ये 250 आना चाहिए। अब 250 में अगर हम 4 जोड़ेंगे तो 254 आएगा, हाँ आएगा। इसका मतलब रॉन्ग नंबर क्या है, 252, रॉन्ग नंबर क्या है, 252। बात समझ में आ गई? कोई दिक्कत कोई परेशानी है तो बताइए, ठीक है, समझ में आया? तो हमने यहाँ पर कुछ नहीं किया, हमने यहाँ पर डिफरेंस निकाला और डिफरेंस निकालने के बाद में देखा कि यहाँ पर जो नंबर्स हैं वो परफेक्ट स्क्वायर और परफेक्ट क्यूब हैं ऑल्टरनेटिवली, है ना, ऑल्टरनेटिवली, और उनमें भी प्लस और माइनस हो रहा है, ठीक है, उसमें भी प्लस और माइनस हो रहा है, ठीक है। चलिए, तो मेरे ख्याल से आगे बढ़ने का टाइम आ चुका है, अब अपन आगे बढ़ते हैं और इस सवाल को सॉल्व करते हैं। अब आपके पास में सवाल आ गया 141, 156, 147, 162, 153, 165, 159, 141, 156, 147, 162, 153, 165, 159। क्या होगा? नंबर आसपास ही है तो डिफरेंस से मेरे ख्याल से काम हो जाएगा क्या? एक बार कोशिश करके देखो, एक बार कोशिश करके देखो, कोशिश करके देखो आपको क्या लगता है यहाँ पर। अच्छा, 141 से 156 बढ़ा, फिर घटा, फिर बढ़ा, फिर घटा, फिर बढ़ा, फिर घटा। अच्छा, तो मतलब प्लस माइनस प्लस माइनस हो रहा होगा, है ना, प्लस माइनस प्लस माइनस हो रहा होगा। तो यहाँ पर देख लेते हैं भैया क्या प्लस माइनस प्लस माइनस हो रहा है। तो यहीं पर देख लें, यहाँ से यहाँ जाने के लिए क्या करना पड़ेगा सर, +15, कलर चेंज कर लेते हैं। यहाँ से यहाँ जाने के लिए क्या करना पड़ेगा भैया, +15। यहाँ से यहाँ जाने के लिए क्या करना पड़ेगा सर, माइनस का 9। यहाँ से यहाँ जाने के लिए क्या करना पड़ेगा सर, +15। अच्छा, यहाँ से यहाँ जाने के लिए क्या करना पड़ेगा सर, माइनस का 9। अच्छा, सेट हो रहा है। फिर यहाँ पर क्या हो रहा है सर, अगर ये +15 -9 +15 -9, तो यहाँ भी +15 होना चाहिए था। तो फिर ये क्या बनता है सर, 168। और 168 अगर ये बनता तो इसमें से अगर हम 9 कम करेंगे तो क्या 159 आएगा? हाँ सर आएगा। इसका मतलब 165 हमारा रॉन्ग नंबर है, 165 हमारा रॉन्ग नंबर है, ठीक है। कोई दिक्कत कोई परेशानी, ठीक है। तो +15 -9 +15 -9 ऑल्टरनेटिवली ये चल रहा है, ठीक है। तो इस तरह से ये पैटर्न बना है, ठीक है भैया, इस तरह से ये पैटर्न बना है, ठीक है। कोई दिक्कत है आप में से किसी बच्चे को, कोई परेशानी है, एक बार देख लीजिए, ठीक है। चलें, चलें, ठीक है, तो ये भी सिंपल हो गया भाई साहब। अब अपन आगे बढ़ते हैं और इसको देखते हैं कि ये सवाल क्या है, कैसे होगा। अब ये सवाल है 2 6 10 19 36 69 134, 2 6 10 19 36 69 134। तो नंबर आसपास ही है तो डिफरेंस निकालना मेरे ख्याल से सही रहेगा। तो अपन क्या करते हैं, यहाँ पर नंबर लिखते हैं पहले। ये हो गया सर 2 6 10 19 36 69 और 134। अब यहाँ पर अपन क्या कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, ध्यान से देखिए। मैंने कहा यहाँ पर जो डिफरेंस है वो 4 का है, यहाँ पर जो डिफरेंस है वो भी 4 का है, यहाँ पर जो डिफरेंस है वो 9 का है, यहाँ पर जो डिफरेंस है वो 17 का है। अच्छा, मतलब शुरुआत में गलती हो सकती है क्योंकि सेम हो रहा है ना, ठीक है। यहाँ पर जो है, यहाँ पर कितना है सर, ये यहाँ पर ये 33 का है, यहाँ पर ये कितना है सर, 14 में से 9 गया, 5 बचेगा और यहाँ पर 6 बचेगा। ठीक है सर, ठीक है सर। इसका डिफरेंस अगर अपन निकालें तो इसका डिफरेंस कितना आएगा सर, इसका डिफरेंस आएगा सर आपके पास में 32। इसका डिफरेंस कितना आएगा सर, इसका डिफरेंस आएगा सर आपके पास में 16। इसका डिफरेंस कितना आएगा सर, 8। तो 32 16 8। तो यहाँ पर क्या आना चाहिए, यहाँ पर 4 आना चाहिए और यहाँ पर क्या आना चाहिए, यहाँ पर 2 आना चाहिए। सीधी सी बात है भाई साहब, है ना। ये अगर 32 है उसका आधा, उसका आधा, उसका आधा, उसका आधा, ठीक है सर। तो इसका मतलब गलतियाँ यहाँ पर शुरुआत में कहीं हुई हैं, है ना, गलतियाँ यहाँ पर शुरुआत में ही हुई हैं, ठीक है सर। तो हम ये बोलेंगे कि भैया 17 में से 8 जाएगा तो 9 आएगा, 9 में से 4 जाएगा तो ये 5 आएगा, 5 में से 2 जाएगा तो ये 2 आएगा, ठीक है सर। सीधी सी बात ये है। तो हम 2 में 2 जोड़ेंगे, 2 में 2 जोड़ेंगे तो ये नंबर क्या बनेगा सर, 4 बनेगा। और 4 में अगर हम 5 जोड़ेंगे तो यहाँ पर क्या आएगा सर, 9 आएगा। तो पूरा गड़बड़ी हो रहा है, क्या कर रहे हैं हम, क्या कर रहे हैं, फिर से देखें इसको। यहाँ पर लिखा 2 6 10 19 36 69 और 134, ठीक है ना। तो अगर हम यहाँ पर इसका डिफरेंस निकालें तो इसका डिफरेंस कितना आ रहा है सर, 14 में से 9 गया 5, ठीक है सर, और 12 में से 6 गया 6। इसका डिफरेंस कितना आ रहा है सर, इसका डिफरेंस आ रहा है सर यहाँ पर 33। इसका डिफरेंस यहाँ पर कितना आ रहा है सर, यहाँ पर डिफरेंस आ रहा है सर आपका 17, ठीक है ना। 16 में से 9 जाएगा 7 बचेगा, हाँ 17। यहाँ पर कितना आ रहा है सर, यहाँ पर आ रहा है आपके पास में 9, ठीक है।
ठीक है, तो यहीं पर कुछ शुरुआत में गड़बड़ लग रहा है मुझे, तो मैं अगर इसका डिफरेंस यहाँ पर निकाल लूँ तो इसका डिफरेंस कितना आ रहा है सर 32, इसका डिफरेंस यहाँ पर कितना आ रहा है सर 16, इसका डिफरेंस यहाँ पर कितना आ रहा है सर 8। अच्छा, तो भाई इसके हिसाब से हम ये बोल सकते हैं कि यहाँ जो डिफरेंस आएगा, यहाँ जो डिफरेंस आएगा, ठीक है ना, तो यहाँ पर हम क्या बोल सकते हैं भैया कि अगर ये 32 16 8 है तो ये 4 होगा और ये जो होगा ये 2 होगा। ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा एक चीज़ मुझे बताइए सर, एक चीज़ मुझे बताइए कि यहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ, ठीक है, कि 17 में से 8 जाएगा तो 9 बचेगा, तो 9 में से 4 जाएगा तो कितना बचेगा सर 5 बचेगा, और 5 में से 2 जाएगा तो कितना बचेगा सर 3 बचेगा। ठीक है सर। अच्छा अब यहाँ पर एक और चीज़ क्या आ रही है सर, यहाँ पर एक और चीज़ आ रही है कि 10 और 9 को जोड़ने पर 19 आ रहा है, 19 और 17 को जोड़ने पर 36 आ रहा है, यानी कि 2 को 3 जोड़ेंगे, 2 में 3 जोड़ेंगे तो ये जो नंबर है ये 5 बनेगा, 5 में 5 जोड़ेंगे तो ये 10 बनेगा, सही बैठ गया। इसका मतलब जो रॉन्ग नंबर था वो 6 था, जो रॉन्ग नंबर था वो क्या था सर 6 था। ठीक है, तो हमारा जो सही जवाब होगा वो क्या आएगा सर सी ऑप्शन, वो क्या आएगा सर सी ऑप्शन। कोई दिक्कत, कोई परेशानी किसी भी तरह की नहीं, तो ये हमारा क्या है सर सही जवाब होगा, ये हमारा इस सवाल में रॉन्ग नंबर है। ठीक है, चलिए तो उम्मीद करता हूँ आज के सेशन में आपको समझ में आया होगा, मज़ा आया होगा, ठीक है, प्रैक्टिस हुई होगी आपकी, ठीक है, और ये हमें करते रहना है, है ना, ये हमें करते रहना है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आज के इस सेशन को आपने एंजॉय किया होगा, जो कुछ भी आपको पढ़ाया गया, समझाया गया, खासतौर पे जो अप्रोच है उसको आपने फॉलो किया होगा, और वहाँ से आप ये चीज़ सीखोगे, अपने अंदर भी लाओगे कि किस तरह से सवालों को अप्रोच करना है, किस तरह से सवालों को इनिशिएट करना है। ठीक है, तो अपना ख्याल रखो, पढ़ते रहो, अगर कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट करके पूछा किया करो, ठीक है, और अगर पसंद आए तो प्लीज़ बताया करो कमेंट करके और लाइक करके जताया करो, ठीक है, और इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करो, ठीक है। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, अपना ख्याल रखो, thank you.